वर्फ की मोटी परत के उपर स्केटिंग रिंक में कलाबाजिया दिखाते ये बच्चे ये नजारा है गुडगाओं के Ambience Mall का जहां Ice Skate और Ice Skating Association आफ इंडिया ने Figure Skating Competition का आयोजन किया था इस Competition में देश भर से बच्चों ने हिस्सा लिया जिने Association की तरफ से Cash Prices और Participation के Certificates भी दिये गए Competition के हिस्सा बने ये प्रतिभाशाली बच्चे बेहद उत्साहित हैं और विश्य में अपने देश के लिए Olympic Medal जीतने का लक्ष रखते हैं Actually international size का रिंक इस से बहुत बड़ है हमें मैं आच कर रहे है इस पोड़ कर रहे है इस बहुत बाद है इस बहुत बड़ है इस हमें मैं आच कर रहे है If we would get more support and bigger rings it would be really good The potential will increase massively and there will be a lot more takers for the sport and we'll have more skaters also from India to represent our country and show that we can also do well in sports that we don't actually have facilities off here आइस स्केटिंग एक बेहत आकर्शक और रोमांचक खेल है और आइस स्केटिंग से जुड़े एक्सपर्ट्स और वेटरंस भी मानते हैं कि भारत में प्रतिभा की कोई कमी नहीं है बस जरूरत है तो अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर और मोटीवेशन की आइस स्केटिंग इस नाओ कैचिंग आप आइस स्केटिंग और आइस होकी दोनों कैच आप कर रहे हैं रोलर स्केटिंग थोड़ी पीछे रह गही है लेकर पार्टिसिबेशन रोलर स्केटिंग में ज़्यादा है इस बिकास उफ लाक उफ इंफरास्ट्रक्चर और हमारे पास ऐसे इंडिया में दो तीन स्केटिंग रिंख है और जो बेस्केटिंग रिंख है वो डेरादून में बना था और दोजार आट में उसकी ओपनिंग हुई थी देट इस अफ दे इंटरनाशनल लेवल वो ऐसा था कि जैसे आपने पूरा कैनेडा से पूरा एक र पर देख दोजानल है तो यह प्तेशनल तो है हमारे इंडुस्तान में आपने इस बात नहीं है स्केटिंग रिंटेशनल में बेल लेके आरह हैं बट एक जो पकड़ होनी चाहिए वो नहीं है अभी हमारी है आई सुक्षी में अभी हमें सिल्वर मेडल मिला यह था एक्षि कि अनुए आई स्केटिंग के प्रेजिटेंट आर्केट։पता इस तरह के competition और training camps का आयोजन करते रहते हैं। इन्होंने भी ice skating को सरकार से सहयोग और मनेता दिये जाने की बात कही है। हम दो-तिन महीने में competition करते रहते हैं। इसका नाम रखा हमने All India Open Challenge डिफरेंट नाम से डिफरेंट इंटरवर पर competition करते रहते हैं। नेशनल चेंपरिशिप साल में एक बार होती है जो आम तोड़ से दिसंबर में करते हैं। आज जो है 30 बच्चे हैं जो लगबग पूरे भारत से हैं। आज हमारे देश के युवा खिलारियों को आइस स्केटिंग में बहतर ट्रेनिंग सुविधाओं के लिए विदेश का रुख करना पड़ता है। जबकि दहरादून में बना वर्ल्ड क्लास आइस स्केटिंग रिंक पिछले साथ सालों से बंद पड़ा है। आइस स्केटिंग से जुड़े एसोसियेशन, ब्लेयर्स और पैरेंट्स को भी उमीद है कि जल्द ही भारत के टैलेंटेड स्केटर्स को बहतर सुविधाएं मुहिया होंगी जिससे वो भविश्य में उलम्पिक जैसे खेलों में देश का प्रतिनी धित्व करने का सपना प झाणी जड़े आए लभी वो जैसे खेलो ।